हलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है मोर टेस्टी फूड पर आज मैं आपके साथ तीन चीजों से बनने वाले हेल्दी नास्ते की रेस्पी शेर करूंगी साथ ही हरी चटनी की रेस्पी भी शेर करूंगी इस चटनी को आप किसी भी नास्ते के साथ सर्व कर सकती हैं सबसे पहले टेश्टी सा नास्ता बनाने के लिए ये आधा कप साबू दाना है जिसे कड़ाई में डालेंगे गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे लगातार चलाते हुए साबू दाने को भूनेंगे यहां मैंने साबू दाने को भीगो कर नहीं लिया है ये कच्चा ही साबू दाना है इसे सूती कपड़े से पहुच लिया है साबू दाना तीन चार मिनट अच्छे से भूनना है तब ही ये आसानी से पिसेगा साबू दाना अच्छे से भून गया है अब गैस की फ्लेम आफ करेंगे और इसे प्लेट में निकाल लेंगे फिर से वही कड़ाई गैस के उपर रख लिए इसमें आदा कप मूम फली दाना है इन्हें डालेंगे ये कच्ची मूम फली हैं इन्हें हमें लगातार चलाते वे भूनना है और ये एक कप मखाने लिए इन्हें भी मूम फली के साथ ही भूनेंगे मूम फली और मखाने बहुत जल्दी रोष्ट हो जाते हैं इसलिए मैं इन्हें एक साथ भून रही हूं लेकिन ये बात आपको बहुत ध्यान रखनी है कि साबू दाना आपको अलगी भू अब हम ये करेंगे कि ये हमने साबू दाना भून का रखा हुआ है वो पूरी तरह से ठंडा हो गया है आप उसे मिक्सी के जार में डाल लेंगे और बारीक पीसेंगे तो मिक्सी कंटिनुसली नहीं चलाएंगे थोड़ी देर चलाएंगे फिर रुकेंगे फिर चलाएंगे इसी तरह से हमें बिल्कुल बारीक साबुदाने को पीशना है साबुदाना पाउडर फॉम में बारीक पीश चुका है इसे एक mixing bowl में निकाल लेंगे Friends, वरत के लिए ये recipe बहुती tasty और healthy है इसे आप बना कर जरूर खाएं, आपको पूरे दिन energy मिलेगी अब इसी bowl में मुमफली दाना और मखाने को पीशेंगे क्योंकि बाद में इन्हें हमें साबुदाने के साथ मिक्सी करना है तो जार को दोने के आप सकता नहीं है उसी जार में बारीक पीश लेंगे मुमफली, मखाने दोनों ही चीजे बारीक पीश चुकी है यह बहुत जल्दी पीश जाते हैं साबुदाना पीशने में थोड़ा सा ज्यादर टाइम लगता है अब इसे भी हम मिक्सिंग बॉल्ब में साबुदाने के साथ डाल देंगे अब इसमें हमें बाइंडिंग के लिए यह चोथाई कप समा के चावल का आटा है पिसा हुआ इसे डाल देंगे इसकी जगह सिंगाडे का आटा या कुटू का आटा भी आप डाल सकती हैं विरत के लिए नहीं बना रही हैं तो बाइंडिंग के लिए सूजी या मैदा भी डाल सकती हैं नास्ते में बढ़ी आसा टेस्ट आये तो ये एक तिहाई कप दही है इसे भी डाल देंगे साथ ही आधा चम्मच हरी मिर्च पीसी भी है इसे डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर आधा चम्मच जीरा पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग सैधा नमक डाल दे आप इसमें ये नॉर्मल पानी हैं इसे थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इस बैटर को बनाया है पूरा एक गिलास पानी लग गया है जिस कंसिस्टेंसी का बैटर मुझे चाहिए 15 मिनट के लिए इसे एक साइड रखेंगे साबुदाना भी थोड़ा फूल जाएगा हरी चटनी बनाएंगे ये दो हरी मिर्च बड़े टुकडों में काट कर लिए हैं आदा इन चदरक का टुकडा और थोड़ा सा पुदिना पत्ती लिए हैं इन तीनों चीजों को मिक्सी के जार में डाल देंगे इनी के साथ हरी धनिया पत्ती भी चटनी में डाल सकती हैं साथ ही एक टमाटर बारिक काट कर लिया है इसे भी डालेंगे थोड़ा सा पानी डाल कर बारिक पीच लेंगे पेश्ट के अकॉर्डिंग सेंधार नमक डाल कर मिक्स करेंगे हरी चटनी बनकर तयार है 15 मिनट बाद मिस्टन को देख रहे हैं तो साबू दाने ने काफी पानी सोक लिया है अभी इसमें हमें थोड़ा पानी ओर डाल कर मिक्स करना पड़ेगा दोस्तो विरत के लिए बहुत हेल्दी नास्ता है आप बिना विरत के भी इसे बना कर खा सकती है बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी का बैटर हमें चाहिए यहां गैस के उपर मैंने अप्पम पैन को गरम होने के लिए रख दिया है अब सभी कैविटी को हम रिफाइंड ओईल या देशी गी से अच्छे से ग्रीस करेंगे बैटर को एक बार फिर से मिक्स करेंगे सभी कैविटी में चमच की हल्प से बैटर डालेंगे गैस की फिल्म शिलो टू मीडियम के बीच ही रखनी है जिससे अप्पे अंदर तक बढ़िया से सिख जाएं सभी कैविटी फिल होने के बाद उपर से लिड लगा कर पकने के लिए छोड़ेंगे और बीच बीच में चेक करते रहेंगे तीन से चार मिनट बाद लेड हटा कर देख रहे हैं तो अप्पे नीचे से सीख चुके हैं इन्हें मैंने एक बार बीच में भी चेक किया है इन्हें पलट देंगे जिससे ये दूसरी साइड से भी अच्छे से सीख जाएं एक बार फिर से उपर ओईल लगा देंगे जिससे अप्पे बढ़िया से सीख जाएं और फिर लिड से कवर करके पकने के लिए छोड़ देंगे दो-तीन मिनट बाद फिर से लिड हटा कर देखेंगे कि अपके कच्छे तो नहीं रह गए रहा गये अगर लगे कि एक किसी साइड से अपके कच्छे हैं तो उस साइड से पलटकर फिर से ढख कर पकने के लिए छोड़ दें एक मिनिट बाद हम देख रहे हैं अपके बढ़िया से सिख गए हैं अब इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे फ्रेंड्स अब तो वीडियो को लाइक कीजिए आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत माइने रखता है लीजिए फ्रेंड्स व्रत में बहुत कम ओईल का नास्ता बनकर तयार है और टेश्टी भी है सभी को बहुत पसंद आएगा वीडियो पसंद आई है तो फैमिली फ्रेंड्स में जरूर शेर करें एक पीस में आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ देखिया उपर से कितरे क्रिस्पी है और अंदर से बिल्कुल जालीदार नास्ता बनकर तयार हुआ है और हरी चट्नी के साथ तो खाने का मज़ा दोगना ही हो जाएगा दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मोर टेश्टी फूड को सब्सक्राइब जरूर करें पास में जो बेल आइकोन है उसे प्रेस करना ना भूलें जिससे जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगी तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी थैंक्स फर वोचिंग माई वीडियो